नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल AM CLASSES में स्वागत है। दोस्तों आज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करेंगे। काफ़ी स्टूडेंट जो है इसके लिए वेट कर रहे थे। आज हम बात करेंगे CISF Head Constable Ministerial की। CISF Head Constable Ministerial जो है 2019 में निकला था, जिसके टोटल पद चार सौ उनतीस थे। जिसके टोटल पद चार सौ उनतीस थे। इसके फॉर्म भरे गए 2019 में, लेकिन इसका एग्ज़ाम नहीं हो पाया। इसका एग्ज़ाम जो है वो नहीं हो पाया क्योंकि 2020 में इसका एग्ज़ाम होने वाला था, लेकिन कोविड की वजह से कोविड की वजह से इसका एग्ज़ाम कई बार पोस्टपोन्ड हुआ, कई सेंटर कई वेन्यू चेंज किए गए, बट इसका एग्ज़ाम नहीं हो पाया। फाइनली सीआईएसएफ ने ऑफिशियली अनाउंस कर दिया गया CISF Head Constable Ministerial का अब एग्ज़ाम होगा। इसका डेट भी पब्लिश कर दिया गया कि किस मंथ में जो है होगा, किस डेट को होगा और कहाँ कहाँ इसके वेन्यू होंगे। तो आप लोग ये पूरी इसकी पूरी जानकारी के लिए वीडियो के साथ बने रहे, इसको अंत तक देखें बिना स्किप किए हुए। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। दोस्तों CISF Head Constable Ministerial के टोटल चार सौ उनतीस पोस्ट थे जिसके फॉर्म भरे गए थे। इसका ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो चुका है कि इसका एग्जाम कब होगा। यह एक लेटर है जिसे सीआईएसएफ ने ऑफिशियली अनाउंस किया है छब्बीस अगस्त को। कितना अगस्त को? छब्बीस अगस्त को अनाउंस किया है। आज अट्ठाईस अगस्त है, छब्बीस अगस्त को ये अनाउंस किया है। इसमें क्लियरली लिखा गया है कि recruitment of head constable ministerial in CISF 2019 conduct of written examination regarding. तो वो उसमें बताया जा रहा है कि as per the report received from the concern RRC, मतलब रिक्रूटमेंट बोर्ड के बारे में बोले कि टोटल तीन लाख तीन लाख तीन हज़ार कैंडिडेट ने इस फॉर्म को भरा है जिसके एग्जाम होने हैं, तीन लाख तीन हज़ार। यहाँ पे देख रहे हैं, ऐसा मैं नहीं कह रहा, ऐसा सीआईएसएफ अपने लेटर में कह रही है। जिसका एग्जाम होना है, जिसका एग्जाम होना है तीन लाख तीस हज़ार स्टूडेंटों का एग्जाम लिया जाएगा सीआईएसएफ के। इसके एग्जाम कब कब होंगे? तो इसके एग्जाम के तीन डेट दिए गए हैं। पहला तो दिया गया है छः ग्यारह यानी छः नवंबर को, दूसरा दिया गया है बारह नवंबर को और तीसरा दिया गया है तेरह नवंबर को। ठीक है, तो बारह नवंबर को भी, सॉरी छः नवंबर जो संडे है और बारह नवंबर वो भी संडे है, तेरह नवंबर को भी संडे है।
अब चलते हैं कि इसके सेंटर्स कहाँ कहाँ होंगे। देखिए, काफ़ी नंबर्स हैं स्टूडेंट्स के, इसलिए इतने लोगों को एक साथ एक ही जगह पे नहीं बैठाया जा सकता, इसलिए पूरे भारत में जोन वाइज जो है इसको बांटा गया है। जो दिल्ली के एनसीआर हैं, जो दिल्ली एनसीआर जैसे नोएडा या हरियाणा के उस साइड में जो भी एनसीआर वाले लोग हैं, जिसमें सत्तावन हज़ार सात सौ चौबीस कैंडिडेट हैं, उसके दो फेज में एग्ज़ाम होगा। तो आप लोग अगर इस क्षेत्र से आते हैं तो आप लोग जान लीजिए कि दो फेज में एग्ज़ाम होगा। उसका एग्ज़ाम होगा बारह दिसंबर को सैटरडे और तेरह दिसंबर को संडे को होगा। और एक है वेस्टर्न जोन मुंबई, यानी मुंबई एरिया में जो है वो बारह हज़ार चार सौ तेईस लोगों का एग्ज़ाम होना है और उसका जो सिंगल फेज में एग्ज़ाम होगा वह छः नवंबर को होगा। ठीक है, छः नवंबर को होगा। तीसरा जो है north zone one New Delhi, उसमें एक लाख तेरह हज़ार तीन सौ छब्बीस लोगों का एग्ज़ाम होना है। उसे तीन फेज में लिया जाएगा अलग अलग वेन्यू में, जो कि ऊपर तीन डेट जो बताया गया है, छः तारीख, बारह तारीख और तेरह नवंबर। और और साथ ही साथ जो चौथा नंबर अगर अगर आप देखेंगे तो सेकंड रिजर्व बटालियन रांची जो है, जिसमें चौवालीस हज़ार पचासी लोगों का एग्ज़ाम होना है, वो दो फेज में एग्ज़ाम होगा, बारह ग्यारह और तेरह ग्यारह को। Central zone central zone central zone जो भिलाई है, भिलाई का क्षेत्र, उसके आसपास का क्षेत्र जो है उसमें बाईस हज़ार सात सौ चालीस लोगों का एग्जाम होना है, वो भी दो फेज में होगा, बारह नवंबर और तेरह नवंबर को। और क्या नाम है, आठवें नंबर पर देखेंगे N E Z north east zone जो है गुवाहाटी है, इसमें सात हज़ार छः सौ तिरसठ, सात हज़ार छः सौ तिरसठ लोगों का एग्जाम होना, इसका भी सिंगल फेज में होगा। तो आप लोग देख रहे होंगे कि अलग-अलग क्षेत्र में कहीं पे तीन फेज में, कहीं दो फेज में, कहीं एक फेज पे जो है एग्जाम होने वाले हैं। टोटल तीन हज़ार, तीन लाख तीन हज़ार स्टूडेंटों का। आगे चलते हैं, इसका दूसरा पेज है इस लेटर का कि इसमें बताया गया है कि जो प्रोसेस है रिटन एग्जामिनेशन का, उसमें कितने सेंटर किस जोन में बताए जाएंगे। तो ये काम की हमारे चीज़ नहीं है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि एनसीआर और न्यू दिल्ली में टोटल पच्चीस से उनतीस जो है सेंटर बनाने की बात कही गई है, क्योंकि इसमें काफ़ी स्टूडेंट्स जो है बताने की बात कही गई है, क्योंकि इसमें काफ़ी स्टूडेंट बैठेंगे, सत्तावन हज़ार स्टूडेंट करीब बैठेंगे। और वेस्टर्न जोन में जो है उसमें जो है ग्यारह से तेरह सेंटर बताने बनाने की बात कही गई है। उसी प्रकार north zone one New Delhi का जो क्षेत्र है, जिसमें सबसे ज़्यादा स्टूडेंट हैं, एक लाख तेरह हज़ार तीन सौ बीस स्टूडेंट हैं, इसमें बत्तीस से अड़तीस सेंटर बताने की बनाने की बात कही गई है। उसी प्रकार सेकंड रिजर्व बटालियन रांची है, उसमें चवालीस हज़ार जो स्टूडेंट के होने हैं, उसमें उन्नीस हज़ार उन्नीस से बाईस जो है सेंटर बताने की, बनाने की बात कही गई है। एक है साउथ जोन वन चेन्नई, जिसमें बीस हज़ार पाँच सौ सतासी स्टूडेंट के एग्जाम होने हैं। सीआईएसएफ ने यह ऑर्डर किया है कि नौ से ग्यारह सेंटर वहाँ पे बनाए जाए। और एक नॉर्थ ईस्ट जोन गुवाहाटी है, जिसमें सात हज़ार छः सौ तिरसठ लोगों का एग्ज़ाम होना है, उसमें छः से आठ सेंटर बनाने की बात कही गई है। और साथ ही साथ उन्होंने क्लैरिफिकेशन मांगा है कि आप किस किस स्कूल को, किस किस कॉलेज को यहाँ चार नंबर में देख रहे होंगे, कहाँ कहाँ आप सेंटर बना रहे हो, उसमें सीटिंग कैपेसिटी क्या है, वो सभी लिख के वो जो है हेडक्वार्टर को सर्कुलेट करे। ठीक है, ये उसका लेटर का तीसरा पेज है। इस पेज पे यह बताया गया, गया है, इसमें दीपक अग्रवाल जी हैं, deputy director general recruitment, deputy तो दीपक अग्रवाल जी का ये साइन किया हुआ छब्बीस तारीख, छब्बीस अगस्त का लेटर है। तो आप लोगों को कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए इसके विषय में बिल्कुल ही। अब हम बात करेंगे कि यह एग्ज़ाम कैसा होगा। कई स्टूडेंट ने कमेंट में पूछा कि सर इसका एग्ज़ाम बेस क्या होगा, कंप्यूटर बेस होगा या फिर written base, sorry O M R sheet base होगा। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि जो नोटिफिकेशन जारी हुई थी उसमें यह साफ-साफ लिखा गया था कि यह एग्ज़ाम किसी भी पैटर्न पे हो सकता है, चाहे वो ओ एम आर बेस्ड हो या सी बी टी बेस्ड हो, ओ एम आर बेस्ड हो, सी बी टी बेस्ड हो, ऐसा उसमें बोला गया था। लेकिन यह उम्मीद जताई जा रही है कि ninety ninety nine percent chance यह है कि यह जो है ओ एम आर ही बेस्ड होगा, क्योंकि इससे पहले भी जितने भी एग्जाम हुए हैं सी I S F के वो ओ एम आर बेस्ड हुए हैं। अच्छा, उसके बाद हम कुछ सब्जेक्ट के बारे में बात कर लेते हैं कि इसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट से कितने कितने प्रश्न पूछे जाएंगे। देखिए स्टूडेंट, इसमें जो है टोटल 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। 100 क्वेश्चन में चार सेक्शंस होते हैं। चार सेक्शन में प्रत्येक सेक्शन में 25 क्वेश्चन होते हैं, आप लोग जानते ही होंगे। पहला, पहला जो सेक्शन है वो रीजनिंग का है, वह रीजनिंग 25 नंबर के पूछे जाएंगे और प्रत्येक 25 क्वेश्चन होंगे, उसमें एक एक मार्क का क्वेश्चन होगा, टोटल 25 मार्क होगा। अर्थमेटिक के जो एबिलिटी है यानी मैथमेटिक्स जो होगा वो भी 25 मार्क का होगा, 25 क्वेश्चन। उसके बाद जनरल हिंदी या इंग्लिश, ये भी 25 मार्क का होगा। देखिए जिसमें जनरल इंग्लिश और हिंदी जो बताया गया है, इसमें हिंदी के भी 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इंग्लिश के भी 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो एक एक मार्क का होगा। इस यह क्वेश्चन और में पूछे जाते हैं या में पूछे जाते हैं, क्योंकि जो स्टूडेंटों का हिंदी अच्छा है वो हिंदी के को सेलेक्ट कर सकते हैं, जिनका इंग्लिश अच्छा है वो इंग्लिश को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो, तो बिल्कुल कन्फ्यूज नहीं होना है कि हिंदी का भी जवाब देना है और इंग्लिश का भी जवाब देना है। हिंदी या इंग्लिश में आप किसी एक का ही जवाब दीजिए। लास्ट में है जनरल अवेयरनेस। जनरल अवेयरनेस यानी कि G K G S current affair जो भी होंगे उसके 25 नंबर, टोटल 100 नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे।
अब टाइम ड्यूरेशन के बारे में बात कर लेते हैं। टाइम ड्यूरेशन की अगर हम बात करें तो टोटल टाइम ड्यूरेशन जो होगा इस पेपर का 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 100 क्वेश्चन होंगे और टोटल दो घंटे आपको दिए जाएंगे। टोटल कितने घंटे दिए जाएंगे? दो घंटे दिए जाएंगे। आप यहाँ पे देख रहे हैं total duration of exam is two hours, each question carrier के sorry each question carries one mark, माने प्रत्येक क्वेश्चन के एक मार्क होंगे। और ये देखिए, ये जो लास्ट में बात मैं, मैं, मैं बता रहा हूँ या कह रहा हूँ कि द क्वालिफाइंग मार्क, इस पेपर में आपको क्वालिफाई होना है किसके लिए? आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए क्वालिफाई होना है। तो क्वालिफाइंग का एक क्राइटेरिया रखा गया है या फिर एक क्राइटेरिया देखा गया इससे पहले कि जो जनरल कैंडिडेट हैं, जनरल और ओबीसी कैंडिडेट हैं, उसे कम से कम थर्टी फाइव परसेंट जो है वह मार्क लाना होगा। कितना? थर्टी फाइव परसेंट। और एस टी एस सी को ट्वेंटी थ्री परसेंट मार्क लाना पड़ेगा, क्वालिफाइंग मार्क यह है। देखिए इसमें कम ज़्यादा हो सकता है, वो सेंटर और हेडक्वार्टर जो रिक्रूटमेंट सेल है उस पर डिपेंड करता है, लेकिन ऐसा कयास लगाया जाता है और इससे पहले भी ऐसा हुआ है, तो आप लोग को बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। अब हम बात करते हैं कि इसके नेगेटिव एग्जामिनेशन के, नेगेटिव मार्क के। देखिए कई स्टूडेंट ने कमेंट बॉक्स में यह लिखा कि सर क्या बत-, इसमें नेगेटिव मार्क्स हैं। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि अभी तक, अभी तक जो है सी I S F जो खुद कंडक्ट कराती है हेड कांस्टेबल का एग्ज़ाम, उसमें नेगेटिव मार्क नहीं होता है। नेगेटिव मार्क नहीं होता है तो एक बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का। लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि आप लोग तैयारी करें और सही से सही जवाब दें, ठीक है, क्योंकि थर्टी परसेंट मार्क लाना कोई बड़ी बात नहीं है या थर्टी थ्री परसेंट मार्क लाना कोई बड़ी बात नहीं है अगर आप लोग तैयारी करेंगे। अच्छा, थोड़ी हम लोग और हम लोग बात करते हैं कि इसके एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो कैसे कैसे होंगे या फिर कितने लेवल्स का होगा। देखिए दोस्तों, जो इसका जीके होता है, इसका जो जीके है, जीके जो आप रेलवे का स्पीडी है, जो रेलवे का स्पीडी है उस स्टैंडर्ड का इसमें जीके पूछा जाता है। तो आप लोग को ज़्यादा डिफिकल्ट या फिर बहुत ही डीप पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग स्पीडी को अपने साथ में रखें। अच्छा, उसके बाद जो मैथमेटिक्स की अगर हम बात करें तो अर्थमेटिकल मैथमेटिक्स में जो रेशियो, जो अनुपात वाले सेक्शन है, एवरेज वाले सेक्शन हैं, सिंप्लीफिकेशन हैं, एडिंग है, तो ये सारे जो हैं जो चक्रवृद्धि ब्याज या फिर साधारण ब्याज के क्वेश्चन हैं, ऐसे छोटे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। काफ़ी और डीप क्वेश्चंस या फिर काफ़ी घुमाया हुआ क्वेश्चन इसमें तो नहीं पूछे जाते हैं, अब तक तो पूछे नहीं गए जो प्रीवियस ईयर के हैं। पता नहीं इस बार क्या होगा, वो अलग बात है, लेकिन पिछले का, का अगर रिकॉर्ड देखें तो पिछले पहले ऐसे ही होता था। अच्छा, और रीजनिंग की अगर बात करें तो रीजनिंग भी काफ़ी टफ नहीं पूछा जाता है इसमें, जैसे कि और आपको घड़ी पासा से संबंधित प्रश्न जो है, काम से प्रश्न जो है, माता पिता से संबंधित प्रश्न, घड़ी से संबंधित प्रश्न, ऐसे प्रश्न जो है आप लोगों को पूछे जाएंगे। तो आशा करते हैं कि आप लोगों को यह जानकारी अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें, क्योंकि एक सब्सक्राइब एक लाइक से किसी का कुछ नहीं जाता, लेकिन मैं या फिर हमारे जैसे जो भी यूट्यूबर्स हैं वो मोटिवेट ज़रूर होते हैं अगला वीडियो बेस्ट से बेस्ट बनाने के लिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।